Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Glamm Secrets और मैं हूं आरती शर्मा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ कमर की tight fitting के लिए बताने वाली हूं और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो लीजिए आपके लिए ये वीडियो लेके आ गई हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने पल्ला पहले से ही बना लिया है और फिर उसके बाद जो कमर के पास फैब्रिक लेके आई हूँ उसे मैंने पेटीकोट में टक कर लिया है। अब इसके बाद जो फर्स्ट प्लीट है ये सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। जब आप फर्स्ट प्लीट बनाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी फर्स्ट प्लीट एकदम एग्जैक्ट सीधी खड़ी होनी चाहिए। अगर फैब्रिक आगे पीछे होता है यानी नीचे से तो सीधी है लेकिन ऊपर से टेढ़ी सी दिखाई दे तो उसको एकदम स्ट्रेट कर लेना है और फर्स्ट प्लीट आपको थोड़ी सी चौड़ी रखनी है। उसके बाद आप जितनी भी प्लीट लेते हैं आप थोड़ी सी छोटी ले सकती हैं अपनी अकॉर्डिंग। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो Pleats हैं वन वन करके बना ली हैं। एंड अगर आपको ये जो चीज़ है समझ नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। एंड अब आप देख सकते हैं कि जो Pleats है वो बनके तैयार हो चुकी है और एक एक करके जितनी भी Pleats है मैं इन्हें अरेंज कर रही हूँ। नीचे से एक बार सेट करने के बाद थोड़ा जो Pleats हैं उनके कॉर्नर को सेट करना बहुत ज़रूरी है। तो आप ये ध्यान रखें कि जब आप कॉर्नर को तैयार करते हैं, सेट करते हैं तो अपने आप ही सभी Pleats में हाफ हाफ इंच का गैप आ जाता है ना, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो Pleats है वो बन के तैयार हो जाती है। Pleats जब बन जाती है तो पीछे की तरफ से भी जो ये Pleats हैं उन्हें एक साथ करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ जो Pleats हैं वो प्रॉपर तरीके से सेट नहीं होती है। लास्ट के फैब्रिक को हम इस तरीके से नीचे कर लेंगे और फिर उसके बाद जितनी हमने Pleats अरेंज की थी उन्हें हम पेटीकोट में एज इट इज़ टक कर देंगे। टक करने के बाद ये ध्यान रखना है कि जो आप पेटीकोट के अंदर जब ये Pleats को टक कर रहे हैं तो वो प्रॉपर तरीके से अंदर अच्छे से इंसर्ट हो, अंदर का जो फैब्रिक है वो मुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। अभी हम इस वाले फैब्रिक को छोड़ देंगे। अब ये देख सकते हैं जो कमर के पास जो मैं फैब्रिक लेके आई थी, जो मैंने टक किया था, उसे मैं इस तरीके से अंदर की तरफ करते हुए और ये जो मैंने Pleats इंसर्ट की थी उन्हें मैं सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर दूंगी। एंड आपको ये ध्यान रखना है कि जो सेफ्टी पिन है वो आपको वर्टिकल नहीं लगानी है, वो आपको हॉरिजेंटल लगानी है, यानी फर्स्ट प्लीट से लेके एंड प्लीट तक आपको सारी Pleats को कवर करते हुए सेफ्टी पिन का यूज़ करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से सिक्योर हो चुका है। अब इसके बाद ये जो मैंने फैब्रिक छोड़ा हुआ था उसके उसे हम उसके अंदर हाथ डालेंगे और इस तरीके से एक एक करके सारी प्लीट सॉरी एक एक करके जो फैब्रिक है उसे पकड़ लेंगे इस तरीके से। बिल्कुल आपको इसी तरीके से सारे फैब्रिक को लेना है और लेते हुए एकदम इसी तरीके से लेते हुए अंदर की तरफ से ऊपर लेके आना है।
तो आप देख सकते हैं मेरे कमर के पास बहुत अच्छी फिटिंग आ गई है और मैं इन्हें ट्विस्ट कर दूंगी। काफ़ी अच्छे से ट्विस्ट करना है और अगर आप ने सेफ्टी पिन का यूज़ किया है इसे सिक्योर करने के लिए तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप टाइट अगर पेटीकोट पहनते हैं तो आपको सेफ्टी पिन लगाने की ज़रूरत नहीं है। साइड में कभी भी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे ट्विस्ट करके ना डालें, थोड़ा सा पीछे ही डालें। अब इसके बाद आप देख सकते हैं ये जो Pleats हैं हम इन्हें अरेंज करना शुरू करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर हम जो Pleats जैसे जा रही है कमर के पास हम उसे वैसे वैसे ही सेट करते जाएंगे। और ये मैं आपको सही बता रही हूँ, ये एज इट इज़ रहती हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती और बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ दिखाई देती हैं। सो yes, ये जितने भी Pleats हैं मैंने इन्हें अरेंज कर लिया एंड लुक आप देखिए बहुत बहुत प्यारा आया हुआ है, ठीक है। सो आप इन टिप्स का ज़रूर यूज़ करें एंड इस तरीके से अपने कमर के पास जो Pleats की tight fitting है वो लेके आए एंड बहुत ही प्यारा लुक लगता है। तो अब ये काम ख़त्म हो चुका है। अब हम नीचे की तरफ आते हैं। तो नीचे की तरफ जब हम आएंगे तो वन बाय वन जितनी भी Pleats हैं उन्हें पहले इस तरीके से हाथों से प्रेस कर लें और वॉल का सहारा यानी दीवार का सहारा लेते हुए आपको इस तरीके से झुकना है। और फिर आपको जैसे जैसे नीचे हमारा जो ऊपर की तरफ से Pleats आ रही हैं उसी उसी तरीके से आपको जो बॉर्डर है उन्हें पकड़ लेना है। जैसे मैं करके दिखा रही हूँ बिल्कुल आपको आपको उसी तरीके से करना है। आगे से हाथों को जल हाथों से ज़रूर Pleats को प्रेस करें जब आप बॉर्डर की साड़ी पहन रहे हैं तो। और ध्यान रखें कि आगे के साथ साथ आपको पीछे जो Pleats बन के तैयार हो रही हैं जैसे मैंने दिखाया आपको उन उन्हें भी प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है प्लीटिंग का। अगर आप ये नहीं करते हैं, फ्रंट की प्लीट को आपने हाथों से प्रेस किया बट पीछे की Pleats को नहीं किया, तो आपकी जो नीचे की Pleats हैं ना वो बहुत ही अनइवन हो जाती हैं चलते टाइम पर, और जब आप खड़े होते हैं तो वो पूरी तरीके से फैल जाती हैं। जब मैंने इसे हाथों से प्रेस किया तो आप देख सकते हैं कि Pleats कितने प्रॉपर तरीके से सेट हो गई हैं। और अब मैं आपको एक और ट्रिक बताने वाली हूँ। अगर आपकी प्लीट बार बार इस तरीके से खुल जाती है, जैसे नीचे में आप दिखा रही हूँ मैं आपको, ये दोनों प्लीट हैं जिन्हें मैं बार बार सेट भी करूँ ना तो भी नहीं सेट होती हैं। तो इस तरीके से दोनों Pleats को पकड़ लेंगे और सेफ्टी पिन का यूज़ करते हुए सिक्योर कर लेंगे। जब आप खड़े होंगे तो देखना आपकी जो ये Pleats है वो बहुत अच्छे से सेट हो जाएंगी एंड आप चलोगे फिरोगे बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा किसी को कि आपके ने अंदर की तरफ सेफ्टी पिन का यूज़ किया हुआ है। तो ये है मेरा फाइनल लुक। कैसा लगा मुझे वीडियो में ज़रूर बताना एंड वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल Subscribe नहीं किया तो चैनल Subscribe कर देना। अभी तक के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.